गुड मॉर्निंग प्रेप क्लास आज हम हिंदी सब्जिक्ट पढ़ने जा रहा हैं काल हमने क्या पढ़ा था बिना मात्रा वाले दो अक्षर की शब पढ़ा थे आई होप यू इसके अंदर ही आपने किया होंगे दो अक्षर वाली शब्द आपने रीड रीड आउट किया होंगे और यह सारे आपने यह जो होमाख मिली थी आप सबने किये होंगे ठीक है तो आज क्या हम पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे तीन अक्षर वाले शब्द हो भी बिना मात्रा वाले बिना मात्रा के तीन अक्सराले शर्ट यहां पे कुछ चित्र दिया गया है उसी चित्र के नीचे आपको यह बढ़ना है तो आपको कैसे बोलना है ववन यह क्या है मगर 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 फिर क्या है फिर आपको यह इसमें क्या है इसमें क्या है बतक जैसे पिक्चर नीचे उसमें दिया है तो आप इसको जोड़के बतक लिखोगे नेक्स्ट क्या है देखो यह कलश है कलश कलश फिर क्या है कलम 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 नेक्स्ट में क्या है यह देखो यह है हवन यह हवन हरना तो हवन हवन तो आपको यह जो पिक्चर दिया है और नीचे कुछ वर्स लिका है उसको आपको पिक्चर के साथ आपको रिड़ाउट करना loudly okay now next next में क्या है next में भी तीन अक्सवराली शब्द दिया है अगर अमन असल खटक करम शमय रबर चरन यह सब तीन अक्सवराली शब्द है यहां पर क्या है तीन अक्सवराली कुछ sentence दिया है तो हम इसको पढ़ते हैं रमन चल हवन कर कलम पकर उसके बाद क्या है सफल बन तो यह सारी के सारी देखो आप तीन अक्सवराली शब्द है तो यह जो sentence है सब में यह तीन अक्सवराली शब्द है यह आपको घर पे अच्छा से रिड़ाउट और लेंड करना है ओके नाव नेक्स्ट नेक्स में क्या है नेक्स पेज में नेक्स पेज में भी सेम हैं तीन अक्सवराले कुछ sentence है जैसे पल भर ठार यहां पर देखो दो तीन अक्सवर मिक्स करके है पहले आप प्रिवियस चैप्टर में दो अक्सवराले पर है आज हाँ हम लोग तीन अक्सवराले पढ़ रहे हैं तो दोनों मिला के हम आज परेंगे यह देखो दो अक्सवर यह देखो यह तीन अक्सवराले तो पल भर ठाहर महल तक चल अजय शहर चल उधर मत जगर तो यह जो sentence है यह जो है दो और तीन अक्सर मिला के तो आपक यह सब घर पे रिडाउड करना है और लाइंड भी करना है ओके नौ नेक्स्ट नेक्स्ट देखो चित्र के नीचे नाम लिखो यहां पे कुछ चित्र दिया है उसके नीचे नीचे आपको नाम लिखना है तो यह क्या है शहद है तो नीचे नाम लिखा है शहद शहद यह क्या क्लश तो आप इसको आप क्या लिखोगे कर मैं आपको यह दो कर दिया है बाकी आप नीचे आपका होमक रहेगा पिक्चर देखो और पिक्चर देखते हुए आपको यह नीचे इसकी spelling लिखनी है, okay, now next, next में देखो, कुछ spelling दिया हुआ है, कैसे उस spelling को कैसे लिखना है, उसको आपको ऐसे ही, देखो, एक कड़के दिया है, देखो, इसमें क्या है, क्या spelling है, शहद होता है, कैसे लिखा, पूरा अलग से लिखा है, शहद, तो next क्या है, कलश, क्या लिखना है, कैसे लिखोगे, क प्लस ल, प्लस शह, यह हो गया कलश, फिर क्या है, कमल लिखना है आपको, तो कमल कैसे लिखोगे, क प्लस म, प्लस ल, कमल, यह क्या है, नमक, न, प्लस म, तरीके है सड़क तश प्लस ड ररा फिर का देखो जैसा मैम यह सारे मैम ने कर दिया नेक्स जो लिखा हुआ है उसको आपको खुद करना है जैसा मैम ने किया है उसके वैसे ही सिमिलार प्रोसेस में आप यहां पे करोगे नेक्स नीचे दियेगे अक्षरों से बिना मात्र के तीन अक्षराली शब बनाओ यहां पे एक एक अक्षरी दियावा है उसमें और दो अक्षर जोर के आपको यह तीन अक्षराली शब बनाना है देखो यहां पे तरे आ लिखा है तो तीन अक्षराली शब कैसे लिखोगे इ ए मैंने म अर ना, मैंने जोर दिया, तो क्या हो गया तिन अक्षर अ मन, क्या हो गया ? अमन, ओके ? ना नेक्स, यहा भी आपको 2 अक्षर और जोर नहीं, मैंने यहां पर ह पर ह वह लिखा और फिर रा भी लिखा तो क्या हो गया तिन अक्षर वाले शब ठहर ठहर देखो यहाँ पे सिर्श शाद यह है मैंने दो अक्षर क्या लिख रही हूँ ह प्लस द आपको ये तिन अक्षर क्या हुआ शहद हो गया आपका शहद अच्छा उसके बाद क्या है तो यह जो मैंने कर दिया है यह जैसा मैंने किया है नेक्स्ट देखो जो भी है तीन अक्षर वाले शब इसको आपको फिल करना है और दो अक्षर जोड़ के ओके तो यह भी आपका होम आक रहेगा यह भी आपकी होम आक रहेगा और नीचे देखो नीचे कुछ चित्र दिया है दिया है ना चित्र इसमें से चित्र को देखके आपको इसमें से देखो कुछ ब्लैंक्स भी है है इस ब्लैंक्स को आपको फिल आप करना है चित्र के देखके देखो यह किसकी चित्र है बतक की तो यहां पर बर खा लिखा है कौन सी लेटर नहीं है तो आप इसको ता लिखाए यह क्या है कलम है देखो लर्म लिखावा है कौन सा उक्षा नहीं लिखा का उखा ओके यह क्या है देखो आप यह क्या है यह नगर है तो नग लिखावा है क्या नहीं लिखा र तो आप नगर यह 우他 हो गया, बाकी आप खुद करोगे चित्रों को देखते हुए यह देखो, चित्रों को देखते हुए आप इसको खुद भरोगे ओके तो आपका क्या होमक किसी बुक के अंदर रहेगा देखो, मैं आमने कौन सा कौन सा आपको करने के लिए दिया है सबसे पहले इसको चित्रों के अनुशर आप read out करोगे next आप इसको spelling के साथ आप जोर जोर से घर पे इसको learn करोगे sentence और अक्षर यह जो भी है सब उसके बाद यह वाला भी आपको learn करना है और नीचे देखो कुछ picture दिया है उसके नीचे नीचे कैसे लिखना है जैसे मैं आपने दिखाया वैसे ही आपको इधर लिखोगे next इसमें दो अक्षर जोर के तीन अक्षर बनाना है यह भी मैं आपने कुछ कर दिया है बाखी आपको करनी है इसमें जो है चित्र के अनुशर आपको जो खाली स्थान है उसमें आपको खालिस्तान को भरना है तो यहां आपकी हो माख है इसी बुक के अंदर ओके नाओ मैं नोट बुक का मैंने नेक्स्ट क्या आप करे रहे हूं नोट बुक के अंदर मैं कुछ दिखाड़ी हूं हो मख करना है आपको तीन अक्षुराली कुछ शब्द इसमें लिखना है सुन्दर सुन्दर राइटिंग में निट अन क्लीन ओके तो नोट बुक के अंदर आपकी यह होला हो मख रहेगा जैसा मैंने तीन अक्षुराली शब्द लिखे हैं वैसे ही आपको यहां पर तीन अक्षुराली शब्द लिखनी है और बुक के अंदर जो मैंने इसी बुक्स को पढ़ाए उसके अंदर तीन अक्षुराली शब्द को आज पढ़ाएं उसी इसी बुक्स में आपको करना है ओके क्लियर ठैंक यू